देखते ही देखते मेरे लॉयड टीवी का सिक्स इयर्स कंप्लीट हो गया। जी हाँ दोस्तों, ये मेरा लॉयड का 32 inch H D L E D TV ये अभी सिक्स इयर्स कंप्लीट कर लिया है और इन सिक्स इयर्स में मेरा इस टीवी के साथ जो कुछ एक्सपीरियंस हुआ है, उसी के बारे में आज हम बात करेंगे। पहले तो हम बता देना चाहेंगे कि ये जो टीवी है, ये एक 32 inch H D ready TV है, मतलब कि ये 720p H D TV है, ये फुल 1080p H D TV नहीं है। पर इन छः सालों में मुझे इस टीवी के साथ बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस रहा है। मेरे एक्सपीरियंस के बारे में जानने से पहले इसका जो कनेक्टिविटी ऑप्शंस है इसके बारे में हम थोड़ा सा बात करना चाहेंगे। इसके नीचे के तरफ और साइड के तरफ a range of connectivity option सबको देखने को मिल जाता है। डीवीडी कंपोनेंट इनपुट के लिए Y P B pair, C V B S video input के लिए audio video in sockets, two U S B input socket, one audio output socket that is headphone output socket, one traditional antenna cable input socket. For PC connectivity there is a VGA connector and a audio in connector, two HDMI input port. ये सारे कनेक्टिविटी ऑप्शंस आपको मिल जाता है। इसमें आपको मिलता है दो बॉटम फायरिंग स्पीकर्स, ये 10 वाट प्लस 10 वाट, दो दोनों मिला के 20 वाट्स का साउंड आउटपुट आपको मिलता है। मैं ये जो टीवी है ये करीब 13 फीट डिस्टेंस से देखता हूँ और मुझे आज तक कभी भी साउंड में कोई भी कमी महसूस नहीं हुआ। इनफ क्लैरिटी और एक थिन सा टीवी के लिए जितना बस, ट्रिबल, बैलेंस जितना कुछ होना चाहिए वो सभी कुछ इसमें उपलब्ध है। स्विच कंट्रोल्स की बात करें तो नीचे के तरफ एक ही कंट्रोल स्विच दिया गया है जो कि पावर ऑन ऑफ बटन और सोर्स सिलेक्टर बटन के तौर पे काम करता है। ये बहुत ज़्यादा स्लिम टीवी नहीं है, बहुत ज़्यादा बल्की भी नहीं है। नीचे की तरफ एक पावर इंडिकेटर दिया गया है जो स्टैंड बाई मोड में रेड ग्लो करता है और स्टैंड बाई से रिलीज होते ही ब्लू में ग्लो करता है। लॉयड एक इंडियन कंपनी है और ये एक more than 60 years old company है। दुनिया में कई देशों में इसका मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स है और कई हज़ार लोग इसमें काम करते हैं। ये एक रेप्यूटेड इंडियन ब्रांड है, बहुत ही पुराना, बहुत ही जाना माना। आपको हम बारी बारी एसडी और एचडी दोनों ही तरह का चैनल दिखाएंगे। इससे आपको पता लग जाएगा कि इसका पिक्चर क्लैरिटी कैसा है, कलर प्योरिटी कैसा है, पिक्चर स्मूथनिंग कैसा है, इसका शार्पनेस कैसा है, ओवरऑल व्यूइंग एक्सपीरियंस कैसा मिलता है मुझे, ये आपको अभी दिख जाएगा। हम बारी बारी आपको दिखा रहे हैं एसडी और एचडी चैनल्स को। आप गौर से देखिए, आपको कुछ खास फर्क नज़र नहीं आएगा। ऑफ कोर्स एचडी और एसडी चैनल्स में कुछ फर्क तो होता ही है, पर ये एक फुल एचडी टीवी नहीं है, ये एक 720p HD TV है। पर फिर भी इसमें एसडी कंटेंट देखें या एचडी कंटेंट देखें, आपको पिक्चर क्लैरिटी में, कलर प्योरिटी में कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नज़र नहीं आएगा। साउंड आउटपुट हम आपको थोड़ा सा दिखाने की कोशिश करेंगे। शायद मेरे कैमरे का माइक्रोफोन जस्टिस नहीं कर पा रहा होगा, पर फिर भी आपको एक अंदाज़ा लग जाएगा कि इसका साउंड क्लैरिटी भी कितना अच्छा है। तो overall if I want to make a conclusion, this is a very good TV because I am using this since last six years. तो छः सालों में मुझे आज तक इस टीवी के साथ कोई भी शिकायत नहीं है। इसका ऑपरेशंस मेन्यू जो है ये बहुत स्टाइलिश नहीं है, ये एक सादा सा ऑर्डिनरी सा दिखने वाला मेन्यू इंटरफेस है, पर उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है क्योंकि ये एक बजट टेलीविज़न है। तो एक 32 inch ordinary H D LED TV होने के बावजूद इस टीवी में मुझे हर वो खूबी नज़र आती है जो कि एक महंगे टीवी में हमको दिखाई देता है। मेन्यू फंक्शंस को अगर आप देखें तो आप देखेंगे ये एक well laid out menu control system इस टीवी में दिया गया है। इससे आप अपने टीवी की सिस्टम को, साउंड को, पिक्चर को अपने हिसाब से ट्वीक कर सकते हैं। TV, AV, component input, H D M I one, H D M I two, V G A, media one, media two, सारा कुछ सिलेक्शन आप या तो फिजिकल बटन से नहीं तो रिमोट कंट्रोल से कर सकते हैं, क्योंकि इसके साथ एक well laid out remote control भी आपको मिल जाता है। ये कोई कहने की बात नहीं है। आपको हम बार-बार एच डी और एस डी चैनल्स दिखा रहे हैं। आप देख सकते हैं कि जैसे एच डी चैनल का क्लैरिटी आपको देखने को मिलता है, वैसे ही एस डी चैनल का क्लैरिटी भी आपको देखने को मिलता है। H D stands for high definition and S D stands for standard definition. तो ये है इसका पिक्चर क्लैरिटी, पिक्चर क्वालिटी। अगर किसी भी वक्त आपको लॉयड के टेलीविज़न में कोई भी प्रॉब्लम दिखाई देता है तो इसके रिमोट कंट्रोल के पीछे customer care toll free number दिया हुआ है, वहाँ पे आप कॉल कर सकते हैं, नहीं तो आप अपने नियरेस्ट सर्विस सेंटर में कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरे कमेंट सेक्शन में बहुत सारे कमेंट्स मुझे ऐसे पढ़ने को मिला जिनको लॉयड टेलीविज़न के साथ बहुत अच्छा एक्सपीरियंस नहीं रहा है। लॉयड को कस्टमर्स का फीडबैक लेना चाहिए, क्योंकि लॉयड एक बहुत ही पुराना कंपनी है, Indian company, 60 years old Indian company. Lloyd का जैसे प्रोडक्ट रेंज है, मतलब कि लॉयड का television, washing machine, air conditioner, बहुत सारा प्रोडक्ट लॉयड का मिलता है। तो लॉयड को अपना रेप्यूटेशन के लिए क्वालिटी के ऊपर शायद और ध्यान देना चाहिए, क्योंकि मेरे टीवी में तो पिछले छः साल में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आया है, पर बहुत सारे लोगों को तो प्रॉब्लम आता है। कोई मेरे कमेंट सेक्शन में आके झूठ तो नहीं बोलता है। तो ये जो चीज़ें हैं, लॉयड को इन सब चीज़ों के बारे में देखना चाहिए, इन्वेस्टिगेट करना चाहिए और अपने क्वालिटी के ऊपर शायद और ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। तो मैं अपना ये लॉयड का 32 इंच HD LED television पिछले छः साल से यूज़ कर रहा हूँ।
मुझे आज तक कोई भी दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ा है और इसका picture quality, picture clarity, sound quality और साउंड क्लैरिटी के साथ मैं बहुत ही खुश हूँ। पिछले छः साल का एक्सपीरियंस से मैं ये कह सकता हूँ कि लॉयड का ये मेरा टेलीविज़न नंबर वन टेलीविज़न है। तो दोस्तों अभी के लिए बस इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक देखते रहिए let's talk with Chandan. नमस्कार।